So welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो के अंतर्गत हम बात करेंगे english literature के बारे में। english literature जो होगा वो बीए प्रथम वर्ष अर्थात बीए प्रथम सेमेस्टर जो कहते हैं, तो बीए प्रथम सेमेस्टर अर्थात b.a 1st semester में english literature के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो कि पूछे जा सकते हैं, उसको लेकर के यह वीडियो होगी आपकी। जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। अभी हिंदी साहित्य की क्लास हो ही रही थी, आप लोगों ने देखा होगा हिंदी साहित्य जिन छात्र छात्राओं का हमारे है वो जा कर के देख सकते हैं। उसकी क्लास रात आठ बजे डेली होती है, तो वो भी क्लास आप लोग जो डेली ज्वाइन करें। english literature की बात करूं तो इसको लेकर के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे आपकी कि सर जी english literature की क्लास चलवा दीजिए। हालांकि english literature मुझे उतनी अच्छे तरीके से आती भी नहीं है, तो ये बात मैं पहले से आपको, अ, जो है क्लियर किए दे रहा हूँ, लेकिन फिर भी आपको समझाने का प्रयास रहेगा मेरी तरी, तरी मतलब तरफ से पूर-, पूरा पूरा, ठीक है। मतलब इतना भी अनभिज्ञ नहीं है कि हाँ कुछ नहीं जानते, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत जानते हैं, उसको आपको बताने का प्रयास किया जाएगा इस वीडियो के अंतर्गत, ठीक है। क्योंकि आपको मॉडल पेपर देने का प्रयास, मॉडल पेपर कैसे कैसे प्रश्न आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के, उसको इस वीडियो में खास करके बताया जाएगा। अगर आपको लिखित वाला मॉडल पेपर देखना है तो वो भी एक प्रकार से वीडियो अब अवेलेबल है, अपलोडेड है, उसको देख लीजिएगा आप। तो लिखित एक्चुअली में हुआ ऐसा है कि कुछ बहुत सारे विश्वविद्यालय ऐसे हैं जिन्होंने लिखित टाइप की परीक्षा उनकी होनी है, मतलब अधिकतर विश्वविद्यालय लिखित टाइप की परीक्षा करवाएंगे और कुछ विश्वविद्यालय ऐसे हैं जो कि ऑब्जेक्टिव करवाएंगे। हो या भी सकता है कि बहुत सारे विश्वविद्यालय लिखित मतलब ऑब्जेक्टिव भी करवा लें। मतलब कोरोना अगर बढ़ रहा है तो लिख-, हो सक-, ऑब्जेक्टिव होने के साथ चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे, लिखित होने के चांसेस कम होंगे। तो आप लोगों को दोनों तरीके से एक प्रकार से निपुण होना चाहिए, दोनों तरीके से आपको, आ, जो है सही तरीके से तैयार होना चाहिए, प्रिपेयर होना चाहिए, ताकि किसी भी प्रकार से अगर पेपर पूछ ले तो आपको कोई दिक्कत ना हो। तो इसको लेकर के, अ, जो है SHUKLA STUDY POINT के द्वारा आपको लिखित मॉडल पेपर और ऑब्जेक्टिव मॉडल पेपर प्रत्येक सब्जेक्ट के करवाए जा रहे हैं। तो इसके अलावा अगर आपकी जैसे कि पॉलिटिकल साइंस है, सोशियोलॉजी है, जियोग्राफी है, हिंदी लिटरेचर है, मतलब हिंदी, अ, साहित्य है, जिसको हिंदी काव्य, तो बहुत सारे लोग परेशान हैं कि हिंदी काव्य, हिंदी लिटरेचर, हिंदी मतलब हिंदी साहित्य क्या है सर जी, एक ही बात है। तो हिंदी काव्य, हिंदी साहित्य पढ़ रहे हो तो उसमें जो हिंदी काव्य है वह सेमेस्टर वन में पढ़ रहे हो, सेमेस्टर टू में आगे कुछ और पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक इसी प्रकार से आएगा। तो english literature में आपको यहाँ पर ग्रामर वगैरह का सेक्शन नहीं पढ़ना है आपको, यहाँ पर english literature पढ़ना है। english literature सेमेस्टर वन का सिलेबस जो है वह भी हमने डिस्कस कर दिया, तो सिलेबस अगर आपने नहीं देखा तो देख लीजिएगा। पेपर का क्या नाम है, इंग्लिश प्रोज एंड रिटन मतलब राइटिंग स्किल, ठीक है। इसमें क्या होता है, पच्चीस नंबर आपके आंतरिक मूल्यांकन पर दिए जाएंगे और पचहत्तर नंबर का पेपर आएगा और उसी पचहत्तर नंबर को, आ, को जो है आपको करना होगा। तो पचहत्तर पूर्णांक जो होंगे अर्थात जो मैक्सिमम मार्क्स हैं वो पचहत्तर नंबर के होंगे।
पच्चीस सौ नंबर का पेपर का वो बनेगा, पच्चीस नंबर आंतरिक मूल्यांकन के हिसाब से आपको दिया जाएगा, ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे। अब चलिए प्रारंभ करते हैं। तो बहुत सारे प्रश्न आपके सामने आने वाले हैं, इसी प्रकार से फटाफट से प्रश्न आएंगे, बहुत सारे प्रश्न आज की वीडियो के अंतर्गत आने वाले हैं। तो आप लोग सभी लोग फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। जितने भी लोग देख रहे हैं, बहुत सारे लोगों ने पहले से लाइक कर दिया है, लेकिन जो व्यक्ति नहीं लाइक किए हैं वो लाइक कर दीजिएगा। बहुत सारे प्रश्न आपको मिलने वाले हैं, ठीक। अगर आपने पॉलिटिकल साइंस वाला वीडियो नहीं देखा है तो कल रात नौ बजे पॉलिटिकल साइंस की क्लास हुई थी, लाइव ऑब्जेक्टिव टाइप के मॉडल पेपर डिस्कस कर दिया हमने, तो वो जाकर के ऑलरेडी देख लीजिए पॉलिटिकल साइंस का। जल्द ही सोशियोलॉजी, जियोग्राफी, पॉलिटिकल साइंस मतलब उसका <coughs> जो होम साइंस का, और इसी प्रकार से मनोविज्ञान, इकोनॉमिक्स, मतलब सारे सब्जेक्ट, प्राचीन इतिहास हो गया, मध्यकालीन इतिहास हो गया आपका, इन सभी के वीडियोज आपको देने का प्रयास किया जाएगा। संस्कृत साहित्य का भी मैं जो है आपको दे दूंगा, संस्कृत जिनका छात्र छात्राओं का है, संस्कृत का भी एक प्रकार से तैयार कर लिया गया है, तो बस जल्दी आपके सामने आएगा। अब चलिए प्रारंभ करते हैं आज की सेशन को, आज की कक्षा को, ठीक। चलिए प्रारंभ से शुरुआत किया जाए। चलिए पहला प्रश्न आपके सामने है कि व्हेन वाज श्री अरबिंदो मतलब बॉर्न। बॉर्न माने क्या होता है? जन्म। तो व्हेन वाज मतलब कब, जो है वाज माने था, थी, थी मतलब कब जन्म हुआ था किसका? श्री अरबिंदो का। तो श्री अरबिंदो का जो जन्म हुआ था वो कहाँ हुआ था? यहाँ पर आपसे ये पूछा गया कि श्री अरबिंदो जो थे उनका जन्म कहाँ पर हुआ था। मैं आपको समय दूंगा करने के लिए, तो आप लोग फटाफट से बताने का प्रयास करें कि श्री अरबिंदो का जो है जन्म जो है कब हुआ था। बताएं फटाफट से, श्री अरबिंदो का जन्म कब हुआ था। ऑप्शन ए दिया है पंद्रह जो है अगस्त अठारह सौ बहत्तर ईस्वी मतलब <coughs> और बी ऑप्शन दिया है बारह मई अठारह सौ बहत्तर, सी दिया है आपको first April eighteen seventy two and D जो दिया है सिक्स जुलाई मतलब जो है सिक्सटीन जुलाई एट, मतलब एटीन सेवेंटी टू मतलब कि अठारह सौ बहत्तर। बताएं करेक्ट आंसर क्या होगा। तो when was Shri Aurobindo born मतलब इनका जन्म जो है वो कब हुआ था, तो उसका करेक्ट आंसर है आपका पंद्रह अगस्त अठारह सौ बहत्तर ईस्वी को अरबिंदो का जो है जन्म हुआ था, श्री अरबिंदो का जन्म हुआ था। ऑप्शन इसका ए करेक्ट है, ओके, तो A option is right answer. अगला प्रश्न आपके सामने है कि where did Shri Aurobindo studied मतलब स्टडीड स्टाइड मतलब फॉर इंडियन सिविल सर्विसेज, मतलब स्टडीड मतलब होता है अध्ययन, ठीक है, तो अध्ययन किया मतलब ये सेकंड फॉर्म है स्टडी का। तो स्टडी इन्होंने कहाँ पर किया, where did Shri Aurobindo studied for Indian civil services, मतलब जो इंडियन सिविल सर्विस की जो इन्होंने तैयारी करी थी, अध्ययन किया था, वो कहाँ से किया था, पूछा ये जा रहा है। ऑप्शन ए दिया है क्वींस कॉलेज, ऑप्शन बी दिया है university of London, option C दिया है किंग्स कॉलेज, या ऑप्शन डी दिया है नन ऑफ दीज मतलब sorry none of the above मतलब उपयुक्त में से कोई नहीं। करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, ऑप्शन सी किंग्स कॉलेज से इन्होंने जो है अरबिंदो घोष ने इंडियन सिविल सर्विसेज की तैयारी की थी, मतलब इंडियन सिविल सर्विस की तैयारी करी थी, जिसको आईएएस वगैरह कहा जाता है। तो आईसीएस ठीक है, आईसीएस जिसको कहा जाता था पहले, आईसीएस की परीक्षा होती थी, तो उसकी तैयारी जो है इन्होंने कहाँ से करी थी, किंग्स कॉलेज से करी थी। ऑप्शन इसका सी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं, What was the names of the two publications started by Shri Aurobindo when he comes out of the jail. मतलब कहने का मतलब यह है, ये है कि इन्होंने जो है अब जब जेल से लौटने के बाद में या फिर जेल से निकलने के बाद में, कहने का मतलब ये है कि what was the names of, इनके दो पब्लिकेशंस के नाम बताएँ या दो प्रकाशक के मतलब प्रकाशन के नाम बताएँ जो इन्होंने जो है शुरू किया था अरबिंदो घोष के द्वारा, कब, he comes out of the jail, मतलब जेल से आने के बाद में इन्होंने कब शुरू किया, मतलब कि किसके, मतलब क्या दो पब्लिकेशंस इसके कौन, इनके कौन है अरबिंदो के। ऑप्शन ए दिया है जो है कर्मयोगिन एंड धर्मा, बी दिया है कर्मा एंड धर्मा, सी दिया है लाइफ एंड ड्रामा और डी दिया है आपका चक्र और मुक्ति। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा आपका कर्मयोगिन एंड जो है ड्रामा, सॉरी धर्मा, ड्रामा यहाँ पर बोल दिया था क्या, धर्मा, ठीक है, ये धर्मा लिखा है मतलब धर्म। तो कर्मयोगिन एंड धर्म जो है इन्होंने टू पब्लिकेशन से ही है इनके, जो इन्होंने जो है शुरू किया था अरबिंदो ने, कब, when he comes out of the jail, मतलब जेल से लौटने के बाद। कहाँ है आप, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए में लिखा है कर्मयोगी एंड धर्म, ठीक। अगला प्रश्न देखिए, When was Rabindranath Tagore born. Rabindranath Tagore ji का जो जन्म हुआ था वो कहाँ पर हुआ था, आपसे क्या पूछ रहा है, When was Rabindranath Tagore born, मतलब कब हुआ था, तो इनका जन्म कब हुआ था। ऑप्शन में आपको मिल रहा है, ऑप्शन देखिए फटाफट से, ऑप्शन में क्या दिया है, पहला ऑप्शन दिया है सात मई अठारह सौ इकसठ ईस्वी, मतलब सेवन्थ मई, सेवन्थ मई एटीन सिक्सटी वन। दूसरा ऑप्शन है बी ऑप्शन ट्वेल्व जून एटीन फिफ्टी एट, और तीसरा ऑप्शन आपका है twenty two March eighteen sixty five. Then जो है अगला जो है आपका डी ऑप्शन है thirty one August eighteen seventy one. Correct answer आपका क्या होगा, तो करेक्ट आंसर इसका होगा मेरे प्यारे दोस्तों option number A seventh May eighteen sixty one, मतलब सात मई अठारह सौ इकसठ ईस्वी को रविन्द्रनाथ टैगोर जी का क्या होता है, जन्म होता है। आपसे पूछे कि के एस वेंकटरमणि जो है उनका जन्म कब हुआ, तो उनका जन्म हुआ था 1892 में। मृत्यु कब हुई थी, नाइनटीन मतलब डेथ, डेथ जो हुई थी इनकी 1952 में हुई थी, किसकी, के एस बेंटर मतलब वेंकटरमणि की, ठीक है। तो इनके लिए मतलब वो इंपॉर्टेंट चीज़ें, तो उसको भी, उनको भी आप लोग याद करिएगा क्योंकि वो जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ा जाए, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर ये प्रश्न क्लियर हुआ, ऑप्शन इसका एक करेक्ट होगा। अगला प्रश्न यहाँ पर नीचे दिखाई पड़ रहा है कि where was Rabindranath Tagore born, मतलब वेयर माने होता कहाँ, कहाँ वाज माने था, थी, थी, तो कहाँ पर जन्म हुआ था किसका, रविन्द्रनाथ टैगोर जी का। आपसे प्रश्न पूछ रहा है कि where was Rabindranath Tagore born, इनका जो जन्म हुआ था कहाँ हुआ था। ऑप्शन ले लीजिए आप फटाफट से, कलकत्ता पहला ऑप्शन लीजिए, दूसरा ऑप्शन लीजिए कि जो है मुर्शिदाबाद, तीसरा ऑप्शन ले लीजिए जो है क्या ले लीजिए मुझसे जो है जो है चंद क्या ले लीजिए, चलिए कोई ले लीजिए, मान लेते हैं दिल्ली ले लीजिए और कोई और ले लीजिए, मान लेते हैं कि हमने ले लिया बांदा। तो बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। Where was Rabindranath Tagore born, पहला है कलकत्ता, तो यही कलकत्ता वाला ऑप्शन जो है वही करेक्ट होगा आपका। कलकत्ता में रविन्द्रनाथ टैगोर जी का, का क्या हुआ था भाई, जन्म हुआ था। ओके, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, आपसे पूछे करेक्ट, आपसे और भी प्रश्न पूछ सकता है कि इन which year जो है भाबिनी भट्टाचार्य बॉर्न, मतलब भाबिनी भट्टाचार्य का जन्म कब हुआ था, तो किस सन में हुआ था, तो 1906 ईस्वी में हुआ था, ठीक। और ये कहाँ पर एजुकेटेड हुए थे, आपसे एग्जाम से प्रश्न बन सकता है कि in which university Babani Bhabani Bhabani was educated, तो कहाँ पर एजुकेटेड हुए थे, पटना में जो है इनका एजुकेशन हुआ था। भट्टाचार्य जो है इन्होंने how many novels did Bhattacharya write in all, मतलब इनका कुल मिलाकर के जो कितना जो है इन्होंने नोबल लिखा, कितना उपन्यास लिखा है, तो कुल मिलाकर के भट्टाचार्य के बाभनी भट्टाचार्य का जो है पाँच नोबल है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना होगा। आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि most of the novels of R K Narayan, ठीक है, आर के नारायण के एक प्रकार से आर सेटिन, मतलब वो उनका कितने नोबेल जो है एक प्रकार से मोस्ट पॉपुलर हैं, मतलब महत्वपूर्ण हैं, तो जो है करेक्ट आंसर क्या होगा, मतलब उनका जो बढ़िया है वो कौन सा है, तो वो कौन सा है भाई, जो है मालगुड़ी, मालगुड़ी जो है इनका नोबल से आर के नारायण का आर सेटिन, ठीक है। तो ये तमाम सारी चीज़ें हैं। और आपसे प्रश्न कभी-कभी पूछता है कि आर के नारायण is an, मतलब आर के नारायण कौन थे, एक एंग्लो मतलब इंग्लिश नोबलिस्ट हैं, या फिर एंग्लो इंडियन नोबलिस्ट हैं, या फिर इंडो जो है एक प्रकार से एंजेलिसियन नोबलिस्ट हैं, या फिर अमेरिकन नोबलिस्ट हैं, तो ये कौन है, इंडो एंग्लिशियन नोबलिस्ट माने जाते हैं, ठीक। तो ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और भी प्रश्नों को समझने का प्रयास करते हैं। अगली स्लाइड आपके सामने आ चुकी है, इस स्लाइड को ध्यान से देखें। पहला प्रश्न आपके सामने, मतलब इसकी इस स्लाइड का, which of which of R K Narayan novel become the most popular, मतलब ऐसा कौन सा एक प्रकार से कौन सा जो है आर के नारायण का नोबल है, उपन्यास है, नोबल्स माने उपन्यास होता है, ऐसा कौन सा नोबल्स है उनका आर के नारायण जी का जो कि बिकम्स माने होता है होकर के आना, मोस्ट मतलब मोस्ट पॉपुलर हुआ, सॉरी मोस्ट पॉपुलर हुआ। तो कौन सा ऐसा जो है आर के नारायण का नोबल है जो कि मोस्ट पॉपुलर हुआ। ऑप्शन ए दिया है द गाइड, ऑप्शन बी दिया है द बैचलर ऑफ आर्ट्स, मतलब बीए की फुल फॉर्म है बैचलर ऑफ आर्ट्स, और तीसरा जो है द जो है वेंडर ऑफ स्वीट्स तीसरा, और चौथा जो ऑप्शन है आपका द फाइनेंशियल एक्सपर्ट।
इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताने का प्रयास करें फटाफट से। चलिए इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा जो है option A the guide. The guide इनका जो एक प्रकार से नोबल है वह मोस्ट पॉपुलर जो है एक प्रकार से नोबल है। अगला प्रश्न है रविन्द्रनाथ टैगोर जी को लेकर के। Rabindranath Tagore got Nobel prize in, Rabindranath Tagore को जो है नोबल प्राइज कब मिला, कब प्राप्त हुआ? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी को नोबल प्राइज जो मिला था कब मिला था? ऑप्शन ए दिया है नाइनटीन ट्वेंटी टू, नाइनटीन जो है ट्वेल्व, नाइनटीन ट्वेल्व, और जो बी ऑप्शन दिया है नाइनटीन थर्टीन, और उसके बाद में जो है तीसरा ऑप्शन आपको दिया है यहाँ पर, थर्ड ऑप्शन है आपका नाइनटीन सेवनटीन, और जो आपका ऑप्शन नंबर जो डी है मतलब फोर्थ ऑप्शन है वो नाइनटीन ट्वेंटी थ्री है। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? तो करेक्ट आंसर इसका होगा मेरे प्यारे दोस्तों रविन्द्रनाथ टैगोर को जो मिला था नोबेल प्राइज वो मिला था उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में, नाइनटीन थर्टीन में मिला था, उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं, मुल्क राज आनंद, मुल्क राज आनंद, आनंद के बाद एपोस्ट्रॉफी लगा है और यस लिखा है, मतलब आनंद का मतलब मुल्क, मुल्क राज आनंद का ऑटोबायोग्राफिकल नोबल इज मतलब आत्मकथात्मक जो उपन्यास है वह कौन सा है? ऑप्शन ए दिया है सेवन जो है समर्स, क्या दिया है seven summers option A, B दिया है द अन जो है अनटचेबल, और सी दिया है आपका द कूली, और डी दिया है none of these. Correct answer क्या होगा? तो अन जो है टचेबल इनका 1935 में लिखा गया है, कूली जो है 1936 में लिखा गया इनका नोबल है 1936 में, द विलेज जो इनका जो प्रकार से जो नोबल है वो कब लिखा गया है? वो लिखा गया है 1939 में, और इनका एक और नोबल है the private life of an Indian prince, ये लिखा गया 1953 में। ओके, कई और भी चीज़ें हैं जो कि इनको लेकर के फेमस हैं, ठीक, जैसे आपसे जो है जो है जो बहुत सारी चीज़ें हैं, जो है नयनतारा सहगल, नयनतारा सहगल भी english literature में इनका नाम आपने सुना होगा, इनके भी कई रचनाएँ हैं, तो उनकी भी एक प्रकार से जैसे कि a time to be happy 1958 में इनकी रचना लिखी गई, एग्जाम से बन सकता है। और ये जो है जो है स्ट्रोम इन जो है चंडीगढ़, इनकी एक रचना है किसकी, नयनतारा सहगल की 1969 में, उन्नीस सौ उनहत्तर में लिखी गई है। The history of the freedom movement 1970 ईस्वी में इन्होंने लिखा है। इसी प्रकार से इनकी और एक रचना है जो कि कब लिखी गई है, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में ही लिखी गई रचना है, her importants works are person and chocolate cake, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में रचना इनकी लिखी गई है। तो कई रचनाएं उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, एक जो है स्ट्रोम इन चंडीगढ़ तो हमने आपको बता ही दिया, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनाएं थी। और नयनतारा सहगल को नोबल्स में एक प्रकार से जो है चॉकलेट केक उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में लिखा गया है, इनका एक नोबल है। हालांकि इनके बारे में और तमाम सारी चीज़ें हैं, मैं बताता रहूँगा समय समय पर आपको। के एस वेंकटेश्वर मणि की रचना जैसे कि पेपर बोट्स रचना है उन्नीस सौ इक्कीस में आई है। और उसके बाद में the sand dunes इनकी रचना है उन्नीस सौ तेईस में लिखी गई है। ठीक, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनकी रचना है, कौन सी रचना है, जो है his collection of short stories, मतलब शॉर्ट स्टोरीज का कलेक्शन है। आर जो है जटाधरन एंड अदर स्टोरीज उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में ये पुस्तक है इनकी। His other works are on the sand dunes उन्नीस सौ तेईस में है। ठीक, कई रचनाएं हैं, तो इन सभी की रचनाओं को लेकर के भी प्रश्न बन सकता है। हालांकि यहाँ पर जो प्रश्न हमने आपके सामने रखे हैं उनको सबसे पहले देख लेते हैं, ठीक, जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने, Mulk Raj Anand Anand's autobiographical novel is, मतलब इनका ऑटो जो आत्मकथात्मक जो नाट उपन्यास है वो कौन सा है? तो सेवन समर्स है, या फिर द अनटचेबल है, या फिर द कूली है, या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा आपका option number A, Seven Summers जो है इनका ये ऑटोबायोग्राफिकल नोबल है। ठीक है, ऑप्शन इसका ए है, ऑटोबायोग्राफिकल नोबल सेवन समर्स है आनंद राज मुल्कराज आनंद का। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने है, what was Sarojini Naidu's original name. तो सरोजिनी, व्हाट माने होता है क्या, वाज माने था, थी, थे। सरोजिनी नायडू एक नाम है, सभी को पता होगा सरोजिनी नायडू का नाम। और एपोस्ट्रॉफी इसका मतलब होता है काकी के लगा हुआ है। ठीक, जब किसी सजीव पर्सन के साथ जो है एक प्रकार से ऑफ लगाना होता है, काकी के लगाना होता है प्रीपोजिशन के स्थान पर, तो वहाँ पर क्या लगाते हैं, वो लगा वो लगा देते हैं, अपोस्ट्रॉफी एस लगा देते हैं सजीव के लिए। और निर्जीवों के लिए जो है ऑफ लगाते हैं, जैसे कि जैसे कि जो है बुक्स ऑफ, ये बुक्स किसकी है, तो जो है मोहन बुक्स, या फिर मोहन्स बुक्स, या फिर books of Mohan, books of Mohan नहीं बोला जाएगा। ठीक है, इसे ऑफ किस में लगाते हैं आपको पता ही होना चाहिए। तमाम सारी चीज़ें हैं, जैसे कि ये जो है ऑफ स्टडी, ऑफ स्कूल, या फिर जो है आप लगाते नहीं हो काकी के, के लिए आप लगाते हो निर्जीव वस्तुओं के लिए, और सजीव वस्तुओं के लिए आप उसमें आप एस्ट्राफियस लगाते हैं। ठीक, बस इतना समझिए, उदाहरण मुझे ज़्यादा नहीं याद हो पा रहे हैं। आगे देखें तो what was Sarojini Naidu's original name, इनका ओरिजिनल नेम क्या था? तो इनका ओरिजिनल नेम क्या था? ऑप्शन ए दिया है पद्मिनी चट जो है गंग गंगोपाध्याय, और दूसरा दिया है सरोजिनी चट्टोपाध्याय, तीसरा ऑप्शन दिया है अर्पणा जो है क्या दिया है मुख्य उपाध्याय सरोजिनी बंधु उप उपाध्याय। तो इनका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B Sarojini Chattopadhyay इनका पूरा नाम था। क्या नाम था? सरोजिनी चट्टोपाध्याय सरोजिनी नायडू का पूरा नाम था। अगला प्रश्न यहाँ पर नीचे दिखाई पड़ेगा, when was Sarojini Naidu born, मतलब इनका जो जन्म हुआ था, बॉर्न, इनका जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था आपसे पूछ रहा है। तो यहाँ पर जो है इनका जन्म जो हुआ था तेरह फरवरी जो है अट्ठारह सौ उनहत्तर मतलब उन्यासी ईस्वी में हुआ था, मतलब तेरह फरवरी एटीन सेवेंटी नाइन में जो है जो है सरोजिनी नायडू वाज बॉर्न। ठीक, ध्यान रखेंगे इतनी बात। आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझने का प्रयास करते हैं। ठीक है, चलिए और प्रश्न आपके सामने लाए जाएं स्क्रीन पर। चलिए फटाफट से एक बार वीडियो को जितने भी लोग देख रहे हैं लाइक वगैरह कर दीजिएगा। नए छात्र छात्रा जितने जुड़ रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें। ठीक, आगे बढ़ते हैं और मुद्दों को समझने का प्रयास। अगला प्रश्न आपके सामने है कि short essay that details with a single subject or event. क्या? Short essay that details with a single subject or event, मतलब कहने का मतलब ये है कि short essay, short essay the details with a single subject or event. ठीक है, मतलब कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि जो है शॉर्ट एसे में लघु कथा जो है एक छोटी कहानी में क्या होनी चाहिए इस प्रकार से, तो ये चीज़ें हैं। यहाँ पर देखेंगे short essay that details with a single subject or event. ठीक, क्या होना चाहिए ए, ए, मतलब उसमें इस प्रकार से पूछ रहा है कि the details with a single a single subject or event, इसमें से कौन सा है। मतलब शॉर्ट एसे जो हो और details with a single subject or event, किसी सिंगल सब्जेक्ट या उसके बारे में डिटेल से नॉलेज दे रहा हो तो उस शॉर्ट जो है एसे को हम क्या कहते हैं, ऑटोबायोग्राफी कहते हैं, बायोग्राफी कहते हैं, पर्सनल नैरेटिव कहते हैं, फिर मेमोरी कहते हैं। तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम क्या कहते हैं भाई, उसको क्या कहते हैं, ऑप्शन इसका डी करेक्ट आंसर होगा, व्यक्तिगत कथा या फिर आख्यान कहा जाता है उसको, डी ऑप्शन। जब हम किसी जो है शॉर्ट एसे में किसी जो है डिटेल्स नॉलेज देते हैं किसके बारे में, किसी सिंगल पर्सन के बारे में, सिंगल सब्जेक्ट के बारे में, या किसी सिंगल इवेंट के बारे में, या फिर सिंगल किसी व्यक्ति के बारे में, पर्सनल व्यक्ति के बारे में, तो वही पर्सनल नैरेटिव होता है। नैरेटिव माने होता है आख्यान, या फिर जो कथाकार होता है, कथा कहने वाला होता है, उस वो एक प्रकार से जो कथा कहता है उसी को नैरेटिव कहा जाता है। नरेटर कहा जाता है जो देने वाला होता है, कथा कहने वाला होता है, आख्यान जो आख्यान करने वाला होता है। ठीक, तो ये बात यहाँ पर क्लियर हुई। मेमोरी का मतलब होता है संस्मरण आपका, ठीक है, संस्मरणात्मक, ऑटो ऑटोबायोग्राफी आत्मकथा हो गया, बायोग्राफी मतलब क्या होता है, जीवनी होता है, ठीक, ध्यान रखेंगे। तो <coughs> आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है या ऑटो बायो मतलब a short story must have, लघु कथा पढ़ने से पहले क्या पढ़ना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि a short story must have a, मतलब शॉर्ट स्टोरी को पढ़ने से पहले जो है क्या उसमें देखना चाहिए। ए ऑप्शन दिया टाइटल, बी दिया है बैकग्राउंड, सी दिया है थीम और डी दिया है all of these. Correct answer क्या होगा इसका, सबसे पहले उसके टाइटल को देखना, टाइटल माने जो शीर्षक होता है उसको देखना चाहिए। बैकग्राउंड एक होता है, मतलब बैकग्राउंड किस कहानी, मतलब किस भूधरातल से जुड़ी हुई, किस बैकग्राउंड से जुड़ी हुई कहानी है, ठीक, कहानी की बैकग्राउंड कैसी है, तो ये चीज़ें होती हैं बैकग्राउंड। थीम होती है, जैसे कि मूवीज़ वगैरह की थीम होती है नहीं कि हाँ इस थीम पर लिखी गई है, उस थीम पर लिखी गई, तो थीम होती है हर एक कहानी की, तो वो चीज़ें हैं। सबसे पहले आपको टाइटल पढ़ना होता है, ठीक, ऑप्शन इसका एक करेक्ट होगा। अगला प्रश्न क्या है, before reading short story it is must to read first, मतलब लघु कथा पढ़ने से पहले क्या पढ़ना चाहिए, ये बात यहाँ पर बताई गई है।
ठीक, और यहाँ पर इसका मतलब क्या है कि a short story must है बा, एक छोटी कहानी के लिए या फिर एक लघु कथा के लिए या एक लघु कथा में क्या होनी चाहिए, ये यहाँ पर पूछा सबसे पहली बात। ठीक, क्या ज़रूरी होनी चाहिए, सबसे ज़रूरी चीज़ें क्या है इसमें, तो टाइटल सबसे ज़रूरी है। Before reading short story is it it is must to read first, सबसे मतलब कि before reading short story it is must to read first, मतलब एक लघु कथा को पढ़ने से पहले क्या पढ़ना चाहिए। ठीक, हिस्ट्री ए ऑप्शन, बी ऑप्शन दिया समरी, सी ऑप्शन दिया टाइटल और डी दिया all the above. Correct answer इसका क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा मेरे प्यारे दोस्तों सी ऑप्शन, टाइटल ही पढ़ना चाहिए। जैसा कि हमने पहले वीडियो में ही बता दिया था टाइटल पढ़ना चाहिए, तो ऑप्शन इसका सी करेक्ट है। टाइटल ही पढ़ना चाहिए, टाइटल पढ़ने से ही एक छोटी कथा, लघु कथा या जो शॉर्ट स्टोरी होती है उसकी कहानी समझ में आ जाती है। अगला प्रश्न है the most important part of the short story is, मतलब शॉर्ट स्टोरी का या लघु कथा का सबसे महत्वपूर्ण जो है एक प्रकार से अति महत्वपूर्ण पार्ट कौन सा, अति महत्वपूर्ण भाग कौन सा है। ए ऑप्शन दिया थीम, बी ऑप्शन दिया लैंग्वेज और सी ऑप्शन दिया बोथ ए और बी, ई ए और बी दोनों, और डी ऑप्शन दिया आपका none of these. Correct answer इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर इसका होगा लैंग्वेज, मतलब शॉर्ट स्टोरी के लिए सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो पार्ट होता है उसकी लैंग्वेज होती है। ठीक, ये बात ध्यान रखेंगे, लैंग्वेज। अगला प्रश्न क्या है, short story is famous by its, short story जो होती है किसके द्वारा फेमस होती है? आ, तो ऑप्शन ए दिया है टाइटल के द्वारा, ऑप्शन बी दिया है करेक्टर्स के द्वारा, ऑप्शन सी दिया ले लीजिए लैंग्वेज, और ऑप्शन डी ले लीजिए ऑल ऑफ एबव। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ एबव, मतलब सभी के लिए। ठीक, तो सभी चीज़ें होती हैं, टाइटल की भी होता है उसमें, मतलब एक प्रकार से फेमस करता है उसको, टाइटल से भी कहानी फेमस होती है। करेक्टर मतलब उसमें जो चरित्र, जैसे कि कोई मूवी होती है तो भैया एक तो या तो मूवी के नाम से जो है मूवी का प्रचलन हो कि ऐसे मान लेते हैं कि मूवी का नाम ही इतना अच्छा है, जैसे बाहुबली मूवी, तो बाहुबली के नाम से ही फेमस हो सकती है मूवी की, बाहुबली बाहुबली उसके नाम से जानते हैं। या फिर हो सकता है कि उसमें प्रभास ने काम किया तो प्रभास की वजह से बहुत सारे लोग मूवी का नाम जान देंगे। ठीक, तो ये प्रभास कौन है? करेक्टर है उसके, मूवी के करेक्टर कौन है? प्रभास है। टाइटल उसका कौन है? बाहुबली। बाहुबली क्या है? मूवी का टाइटल है, मतलब शॉर्ट स्टोरी का टाइटल क्या है आपका? बाहुबली है। और शॉर्ट स्टोरी का मान लेते करेक्टर कौन है? बाहु जो है प्रभास हैं। ठीक, लैंग्वेज उसकी कौन सी है? तमिल या तेलुगु या फिर जिस भी भाषा में डब्ड की गई हो, तो हिंदी मान लेते हैं, तो हिंदी में डब्ड की गई तो हिंदी उसकी लैंग्वेज, मूल लैंग्वेज दूसरी, लेकिन उसकी जो जो हिंदी लैंग्वेज है कौन सी है, मतलब जो डब्ड की लैंग्वेज है अपने यहाँ पर जो हम हिंदी भाषी हैं तो हिंदी में वो डब्ड हुई, अंग्रेजी में डब्ड हो तो अंग्रेजी लैंग्वेज हो गई, तो लैंग्वेज के एक प्रकार से जानते हैं लोग। तो ये चीज़ें तीनों सारी चीज़ें सब इंपॉर्टेंट होनी चाहिए इसमें एक शॉर्ट स्टोरी में। आगे बढ़ते हैं। ठीक, और भी मुद्दों को हम समझने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, चलिए पढ़िए इसको फटाफट से। जितने भी लोग हैं सभी लोग वीडियो को लाइक वगैरह कर दीजिएगा। The author is the subject autobiography. जब कोई आथर ही जो है अपने सब्जेक्ट पर लिखता है तो उसको क्या कहते हैं? ऑटोबायोग्राफी कहते हैं। Personal narrative is a type of, personal narrative किस प्रकार, एक प्रकार से किस टाइप का होता है, पर्सनल नरेटिव क्या होता है, ठीक। तो ऑटोबायोग्राफी ही पर्सनल नरेटिव होता है, ठीक। आत्मकथा क्या होती है? पर्सनल नरेटिव, जब अपने बारे में ही कोई चीज़ बता ली जाए, ठीक। बायो माने क्या होता है? लाइफ। बायो माने क्या होता है? बायो मीन्स माने क्या होता है? लाइफ, ठीक। तो ये भी सभी प्रश्न एग्जाम से बन सकते हैं, तो इसलिए हमने आपको पहले ही बता दिया, ठीक। तो अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहा होगा, फटाफट से देखें जितने भी लोग देख रहे हो। देखिए पहला पर, इसके मतलब इसमें देखें सबसे ऊपर प्रश्न आपको दिखाई पड़ रहा होगा। चलिए कलर क्या कर लें, लाल कर लें इसका, चलिए लाल कर ले रहे हैं, ठीक। क्या लिखा है? Instead of trying to include जो है एथी मतलब antithesis in your writing it's best to practice. कहने का मतलब यह है कि अपने लेखन में विरोध को शामिल करने के लिए बाध्य होने के बजाय अभ्यास करना सबसे अच्छा होता है। तो ये बताएं कि इनमें से कौन सी, avoiding this very risky literary technique, या फिर जो है crafting a clear thesis statement, या फिर यूजिंग जो है पैरेलल स्ट्रक्चर, या फिर carefully analysing antithesis in other जो है ऑथर्स वर्क्स, मतलब किसी दूसरे लेखक को एक प्रकार से उसके द्वारा एक प्रकार से एनालाइज किया जाए, विश्लेषण किया जाए उसके तुलना में, या फिर यूजिंग जो है पैरेलल स्ट्रक्चर किया जाए, पैरेलल स्ट्रक्चर को मतलब संरचनात्मक समानांतर चीज़ों देखी जाए। तो इसमें क्या, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? इसका करेक्ट आंसर जो होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, using parallel structure, मतलब क्या समानांतर संरचना का उपयोग करके जो है इसका ध्यान देना योग्य बातें हैं कि समानांतर संरचना का उपयोग किया जाए किसमें, अपने लेखन में विरोध को शामिल करने के लिए, मतलब बाध्य होने के बजाय कि उसमें विरोध को ही शामिल करें, तो अपने लेखन में विरोध को शामिल करने के, के बजाय आप समानांतर संरचना का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पर पूछा ही गया था कि अपने लेखन में विरोध को शामिल करने के लिए बाध्य होने के बजाय अभ्यास करना सबसे अच्छा किसमें माना जा सकता है, तो समानांतर संरचना का उपयोग करके, मतलब कि यूजिंग पैरेलल स्ट्रक्चर, ऑप्शन इसका सी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न आप सभी लोग देखें, अगला प्रश्न देखें, व्हाट इज इमेजरी, इमेजरी क्या होती है, इमेजरी क्या है, ठीक। तो देखें यहाँ पर इंटरेस्टिंग डायलॉग, ए ऑप्शन दिया है, बी ऑप्शन दिया है विविध सेंसरी डिस्क्रिप्शन, मतलब ये होता है, ठीक, या फिर जो है करेक्टर डेवलपमेंट से जो है इमेजरी होती है, या फिर बोथ ए और सी दोनों। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन, विविध सेंसरी और डिस्क्रिप्शन। तो सेंसरी जब डिस्क्रिप्शन होता है आपका, मतलब विवरण, डिस्क्रिप्शन माने विवरण, सेंसरी मतलब होता है संवेदी, विविध माने होता है जीवंत या फिर ज्वलंत। जब ज्वलंत या फिर जीवंत जो है जो है संवेदी विवरण प्रस्तुत होता है तो वही होता है आपका इमेजरी, ठीक, ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं अगला चीज़। अगला है आपका which of the following is not type of imagery. निम्न में से कौन सा जो है इमेजनरी का प्रकार नहीं, इमेजरी का प्रकार नहीं है। तो इसमें ऑप्शन दिया है विजिबल इमेजरी, बिल्कुल है। बी दिया है ऑटोबायोग्राफी, मतलब जो है सॉरी एडिटोरी इमेजरी, एडिटोरी माने होता है एक प्रकार से जो देखने वाला होता है, मतलब श्रवण, सॉरी श्रवण, एडिटोरी माने होता है श्रवण जो है इमेजनरी जो होती है, मतलब सुनने वाली जो इमेजरी होती है, ठीक। और एक होती है विजिबल मतलब देखने वाली, एक होती है एक्सटर्न मतलब एक्स्ट्रा सेंसरी इमेजरी, और एक होता है कौन सी टेक्सटाइल इमेजरी। तो इसमें से पूछा जा रहा है आपसे कि which of the following is not a type of imagery, मतलब इसमें से इमेजरी टाइप का प्रकार कौन सा नहीं है निम्न में से। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? यही जो एक्स्ट्रा सेंसरी इमेजरी है ये नहीं होती है, ठीक, ऑप्शन इसका सी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखें, अगला प्रश्न आपका क्या है कि when can imagery be used, when can imagery be used. Option A दिया है in a poem, option B दिया है इन अ नोबल। तो भाई दोनों में इसका उपयोग हम कर सकते हैं, किसमें? पोयम में भी इसका उपयोग कर सकते हैं और नोबल माना उपन्यास में भी कर सकते हैं, तो दोनों का आपका करेक्ट आंसर। ऑप्शन सी इसमें दिया होगा ए और बी दोनों ऑप्शन, तो वही करेक्ट आंसर होगा, ठीक। आगे देखते हैं अगला प्रश्न देखिए फटाफट से एक बार सभी लोग अगला प्रश्न देखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने क्या है, क्या दिया गया है भाई कि why was she making a planning, sorry painting, हाँ पेंटिंग लिखा है, ठीक। चलिए why was she making painting, A option आपको क्या दिया है, ए ऑप्शन दिया है कि to present it to Johnsy, ठीक है, जॉन जॉन्सी, और बी ऑप्शन दिया है to present it to Behrman, और सी ऑप्शन दिया है आपको टू अर्न सम मनी, और डी ऑप्शन दिया है to put it in her room. Correct answer इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर किस क्या होगा, मतलब कि why was she making a painting, वह पेंटिंग क्यों बना रही थी, वह पेंटिंग क्यों बना रही थी बताएं। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, तो वह पेंटिंग इसलिए बना रही थी, ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा, क्योंकि उसको पैसे कमाने थे, टू अर्न सम मनी मतलब उसको कुछ पैसे की ज़रूरत थी, जो है कमानी थे उसको, इसीलिए जो है वह पेंटिंग बना रही थी। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, what will happen when the last leaf will fall, what will happen when the last leaf will fall. कहने का मतलब ये है कि क्या होगा जब आखिरी पत्ता गिरेगा, क्या होगा जब आखिरी पत्ता गिरेगा।
ए ऑप्शन दिया है she will die, B option दिया है जॉन्सी will die, और डी जो है सी ऑप्शन दिया है बहरमन will die, या डी ऑप्शन दिया ऑल the above, मतलब ये सभी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो जो है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? Option B Johns will die. क्या जॉन्स will die? जब जो है जब आखिरी पत्ता गिरेगा तो जॉन्स जो है मरने के कगार पर, मतलब मर जाएगा, कहने का मतलब यहाँ पर ये है, ठीक है, जॉन मर जाएगा, जॉन्स मर जाएगा, ठीक। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है what was Johnsy looking at out the window, मतलब जो जॉन्सी है वो खिड़की से बाहर क्या देख रहा था। What was Johnsy looking at out the window, वो विंडो के बाहर क्या देख रहा था। ऑप्शन ए दिया है an ivy creeper, option B दिया है आ मैंगो ट्री, सी दिया है आ रोज प्लांट, या फिर डी दिया आ banyan tree. Correct answer इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा option number A any ivy creeper, मतलब क्रीपर माने होता लता, तो वो क्या देख रहा था? An ivy creeper, ivy creeper वह देख रहा था, ठीक। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है आपका जॉन्सी वाज सफरिंग फ्रॉम, मतलब उसको किस प्रकार का बुखार था। ऑप्शन ए दिया है फेन्यूमोनिया, ऑप्शन बी दिया है मलेरिया, ऑप्शन सी दिया है आहेड डेच, और डी ऑप्शन दिया आपको स्टोमच पेन, मतलब उसको क्या हुआ था? तो उसको फेन्यूमोनिया हुआ था। तो जॉन्सी वाज सफरिंग फ्रॉम, मतलब वो क्यों बीमार था, मतलब वो किस प्रकार से बीमार था, तो उसको एक प्रकार से कौन सी बीमारी थी, किसको? जॉन्सी को। तो जॉन्सी को कौन सी बीमारी थी? फेन्यूमोनिया होता उसको, क्या फेन्यूमोनिया हो गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने है mention the characters of the story, मतलब जो स्टोरी है इसकी उसके, उसके बारे में आपको मेंशन करना है, जो इस जो है इसकी कहानी है, जो बहरमन के बारे में चीज़ें जो बताई गई हैं यहाँ पर जॉन्सी वगैरह, तो इनकी कहानी के बारे में आप बताएं, ठीक है। तो कहानी इसकी कौन सी है? The last leaf जो है, लास्ट लीफ जो कहानी है, जो, जो लास्ट लीफ है, the last leaf is the story of the जो है किसके बारे में है? तो bohemian life of artist, the idea illusion of the created by arts is the theme of the materially piece of O Henry. The story has amply illustrate, illustrated this theme through the uh, texture of the story which may be described in this one upon the uh, जो है partners of a joint studio of two female artist suffered from pneumonia. तो इस प्रकार से कई लंबी लंबी कहानी किसी दिन हिंदी में आपको इसको बता दूंगा कि इस कहानी में जो है इसमें कई प्रकार, जैसे कि कभी-कभी आपसे राइट कैरेक्टर ऑफ स्केच आप बहरमन के बारे में पूछ सकता है, तो वो क्या किस किस बारे में से थे, तो कई चीज़ें हैं इसमें। अब हम चर्चा कर लेंगे किसी दिन इसके बारे में। हालांकि यहाँ पर प्रश्न क्या था आपका, प्रश्न यही था कि mention of the character of story, मतलब इसका करेक्टर, करेक्टर्स ऑफ स्टोरी, मतलब इसमें करेक्टर कौन-कौन से हैं इस कहानी में, किस कहानी में, द लास्ट लीफ में। द लास्ट लीफ में कौन है, ए ऑप्शन दिया है बहरमन, बिल्कुल है, सी बी ऑप्शन दिया सो, तो ये भी हैं, सो भी हैं इसमें, ठीक है। और सी ऑप्शन है जॉन्सी, तो जॉन्सी भी आपको है, ऑप्शन में दिख नहीं रहा है, तो जॉन्सी हैं, बहरमन है, सो हैं, तो ये सभी हैं। All of above, option D आपको मिलेगा, ऑल ऑफ एबव, तो वही करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। आगे देखते हैं, कभी कभी आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि हु जो है painted, who painted the leaf on the wall, who painted the leaf on the wall, तो ऑप्शन करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, जो बहरमन थे, तो Behrman painted the leaf on the wall, okay, ध्यान रखेंगे। आपसे प्रश्न पूछे who has looked after Johnsy so well, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, so. Who has looked after Johnsy so well, so, okay. What did Behrman die of, pneumonia, okay. चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> अगला प्रश्न आपके सामने है कि Lona is very sad because his has dead recently. <coughs> Lona is very sad, Lona जो है ज़्यादा जो है कैसी थी भाई, दुख से भरी हुई थी। क्यों दुख से भरी हुई थी, कौन, लोना। लोना जो है क्यों दुख से भरी हुई थी, आपसे क्या पूछा गया, आपसे यहाँ पर कहा गया कि Lona is very sad, Lona is very sad because his has dead recently, मतलब रोना, लोना जो थी वह क्यों जो है सैड थी, क्योंकि मतलब रोना इसलिए सैड थी, रो, रोना इज वेरी सैड, रोना बहुत ज़्यादा दुखी थी, बिकॉज क्योंकि हिज मानव उसके जो है किसकी मृत्यु हो गई थी, ही हैज़ डेड रिसेंटली, किसकी मृत्यु हो गई थी। ऑप्शन ए दिया वाइफ की, बी दिया है सन की, सी दिया डॉटर की और डी दिया हॉर्स की। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा भाई, इसका करेक्ट आंसर होगा कि उसका सन मर गया था, मतलब उसका पुत्र जो था मर गया था लोना का, ठीक। किसका मर गया था, तो लोना का पुत्र जो है वो मर गया था, तो ऑप्शन इसका सी बी करेक्ट होगा, सन। तो his son has dead recently, Lona is very sad because his son has dead recently, okay. आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है लोनाज सेकंड फेयर वाज, मतलब लोना का जो जो सेकंड फेयर वाज मतलब फेयर था वो कौन था, फर्स्ट फेयर कौन था लोना का, तो लोना का जो फर्स्ट फेयर था, फेयर माने होता कि, जो है किराएदार एक प्रकार से, तो लोना का जो पहला फर्स्ट किराया था वो कौन था, वो आ मिलिट्री ऑफिसर था, वो एक मिलिट्री ऑफिसर था। दूसरा कौन था भाई, आपसे पूछा लोनाज सेकंड फेयर वाज, तो जो दूसरे जो दूसरे थे वो तीन व्यक्ति थे। ऑप्शन ए दिया है पहला आ बिजनेसमैन, बी दिया मिलिट्री ऑफिसर, तो ये पहला था मिलिट्री ऑफिसर। तीसरा दिया है थ्री ऑक्स मतलब ऑब्नो obnoxious young man, young man, young man. और तीसरा आपको ऑप्शन चौथा दिया है none of these. Correct answer इसका क्या होगा? थ्री ऑब्नोजियस यंग मैन, मतलब तीन जो शरारती, ऑब्नोजियस मतलब होता है शरारती, या फिर एक प्रकार से जो शरारती बोल सकते हैं, शरारती ही बोलिए, ठीक। तो जो तीन शरारती जो यंग मैन है वो जो है उनके यहाँ पर एक प्रकार से फेयर के रूप में रह रहे थे। तो ये चीज़ें हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, in the end Lona turns on, मतलब turns, turns to his to share his grief. कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि अंत में लोना ने अपने दुख को एक प्रकार से साझा करने के लिए in the end Lona turns to his to share his grief. Option A दिया हार्स, बी दिया है फ्रेंड्स, सी दिया फादर और डी दिया वाइफ। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? हार्स। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि अंत में लोना अपने दुख को साझा करने के लिए किसकी ओर मुड़ती है, ठीक, किसकी ओर टर्न लेती है। तो इन the end लोना लेती नहीं, लेता है, ठीक है, लेता है, ये पुरुष है, ठीक, स्त्री नहीं है, लेती बोल दिया। तो in the end Lona turns to his horse, यहाँ पर ब्लैक जो यहाँ पर खाली खाली डाट है वहाँ पर क्या भर सकते हैं आप, हॉर्स। तो आप हॉर्स ही करेक्ट आंसर है। तो horse to share his grief. In the end Lona turns to his horse to share his grief, ठीक। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, who says we will all die. Who says क्या है भाई, हु सेज कौन कहता है वी शैल ऑल डाई, ये किसका कथन है, कौन, हु विल मतलब sorry we shall all die, ये किसका कथन है। ऑप्शन ए दिया लोना का, बी दिया द मिलिट्री ऑफिसर का, सी दिया है आ जो है कैब ड्राइवर का, या फिर डी दिया है आ यंग मैन का। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा भाई, करेक्ट आंसर जो होगा इसका वो हो जाएगा आपका D option a young man, ठीक है। यंग मैन ने कहा था वी शैल ऑल डाई, ठीक। आगे देखते हैं, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, अगला प्रश्न है मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, गाई दे मोपासेंट क्या दिया है, गाई दे मोपासेंट ये व्यक्ति हैं, वाज अ आथर ही वाज, मतलब वो किसके एक प्रकार से आथर हैं, मतलब कहाँ के आथर हैं, किस देश के हैं। आपका ऑप्शन, ऑप्शन ए दिया है अमेरिकन है, या फिर बी दिया है अंग्रेजी इंग्लिश के हैं, या फिर रशियन है, सी ऑप्शन है, और डी दिया फ्रेंच है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, फ्रेंच के हैं, ऑप्शन इसका डी है। अगला प्रश्न है ही लिव्ड इन द, मतलब वो कहाँ पर रहते थे, मतलब सॉरी वो कब किस जो है शताब्दी से बिलोंग करते हैं, ठीक। ऑप्शन ए दिया है अठारहवीं शताब्दी एटीन्थ सेंचुरी, बी ऑप्शन दिया है नाइनटीन्थ सेंचुरी, और सी ऑप्शन दिया ट्वेंटीथ, ट्वेंटी सेंचुरी, और डी ऑप्शन दिया आपको सेवन, सेवन, सेवनटीन्थ सेंचुरी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, जो है नाइनटीन्थ सेंचुरी के हैं। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। अगला प्रश्न आपके सामने है, in the terror, in the terror, in the terror the main character was. जो द टेरर जो एक प्रकार से रचना है उसका करेक्टर के बारे में आपसे पूछ रहा है, तो उसके करेक्टर जो है वो कौन है, मतलब उसके जो पात्र हैं वो कौन है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन ए दिया है जो है मोन्स्योर रेमन, ऑप्शन बी दिया है जो है पायर डिकोरेशियल, और सी दिया है गाइडे मोपासेंट, और डी दिया है an unknown person. Correct answer इसका क्या होगा, ये जो है मॉन्सर, मॉन्सर माने होता है महोदय या महाशय, तो मॉन्सर रेमन, तो रेमन महोदय जो है वो इसके द टेरर के करेक्टर हैं। ओके, आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है ही वाज, मतलब वह कौन था, कौन ये जो जो है रेमन है वो कौन था। ऑप्शन ए दिया है टॉकिंग टू अ फ्रेंड, मतलब वो थी, और बी ऑप्शन दिया है writing a letter to friend, या फिर थिंकिंग अलाउड, या फिर डी दिया है जो है ड्रीमिंग। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, करेक्ट आंसर होगा आपका writing a letter to a friend, he was, ठीक है, ये ऑप्शन होगा, he was writing a letter to a friend. उसने क्या किया भाई, उसने writing to letter a letter to a friend, मतलब उसने एक पत्र लिखा किसके लिए, अपने फ्रेंड के लिए, सॉरी एक फ्रेंड के लिए, ठीक, किसने, रेमन वगैरह ने। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर देखेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने है, फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक वगैरह करिए सभी लोग, जितने भी लोग देख रहे हैं, मज़ा आ रहा होगा वीडियो के अंतर्गत। कुछ बातें तो आपके समझ में आ ही रही होंगी, सारी बातें लगभग समझ में आ रही हैं, ऐसा मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ। आगे देखिए, अगला प्रश्न है, who is the writer of the story barbers trade union, मतलब बार्बर्स ट्रेड यूनियन जो स्टोरी है, कहानी है, उसके राइटर कौन है। ऑप्शन ए दिया आर के नारायण, ऑप्शन बी दिया मुल्क राज आनंद, सी दिया रविन्द्रनाथ टैगोर, और डी दिया है ए पी जे अब्दुल कलाम। ये सब जरूर पढ़ लीजिएगा, जो सिलेबस है ना उसके अकॉर्डिंग पढ़ लीजिएगा कौन सी रचना किसकी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा भाई, option number B Mulk Raj Anand, ठीक। बार्बर्स ट्रेड यूनियन किसकी रचना है, मुल्क राज आनंद की। अगला प्रश्न है, what was the age gap between the narrator and Chandu. Narrator and Chandu मतलब जो कथाकार है, जो कथाकार है नरेटर जो है उसके और चंदू के बीच की बिटवीन मतलब गैप, मतलब उन दोनों के बीच में, चंदू और नरेटर के बीच में कितना गैप है, किसका, कितने समय का गैप है, कितने एज का गैप है। ऑप्शन ए दिया है छः मंथ का, ऑप्शन बी दिया है एट मंथ का, और सी दिया है चार मंथ, और डी दिया है एक ईयर का, मतलब वन ईयर का। तो सिक्स मंथ, एट मंथ्स या फिर फोर मंथ्स या फिर वन ईयर। करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, सिक्स मंथ का जो है हेर फेर है, ऑप्शन इसका ए है करेक्ट आंसर। आगे देखते हैं, हेर फेर मतलब कि अंतर है।
अगला प्रश्न है what did the narrator's mother resented, resented बताएं फटाफट से, करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। यहाँ पर देखेंगे what did the, what did the narrator's mother resented. Option A दिया है that Chandu was barber's boy, B option दिया है that Chandu was a low caste boy, या फिर सी ऑप्शन दिया है the Chandu won a scholarship at school, D दिया है ऑल ऑफ the above. तो करेक्ट आंसर क्या होगा ऑप्शन इसका D, all of the above. मतलब कि जो चंदू की, अ, जो सॉरी जो नरेटर मतलब कथाकार की जो माता है वह क्यों विरोध किया करती थी किसका, चंदू का, क्योंकि चंदू जो था वह बार्बर्स बॉय था, वो लो कास्ट का बॉय था और स्कॉलरशिप स्कूल मतलब एट स्कूल था, इसीलिए जो है वो उससे जो है विरोध का भाव एक प्रकार से रखती थी। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके सामने है कि why did the narrator envy Chandu, why did the narrator envy Chandu. कहने का मतलब यहाँ पर ये है, कहने का मतलब यहाँ पर क्या है मेरे पास, तो why did the narrator envy Chand, क्या इनबी चंदू, ठीक है, इनबी चंदू मतलब ईर्ष्या, इनबी माने क्या होता है ईर्ष्या, तो ईर्ष्या क्यों करी भाई उससे, कि because option में आपको बी लिखा मतलब मिलेगा कि because he won a scholarship at school, A option, B ले लीजिए because of the freedom Chandu enjoyed, या सी ऑप्शन ले लीजिए because Chandu was good at जो है रिसिटिंग पोएट्रीज, या सी डी ऑप्शन ले लीजिए जो है because Chandu was good at making at flying जो है काइट्स। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी वाला जो हमने बताया उसमें वही करेक्ट आंसर होगा। मतलब कि जो है why did the narrator envy Chandu, तो the narrator envy Chandu because, because of the freedom Chandu enjoyed. मतलब यह जो है चंदू से ईर्ष्या क्यों करी नरेटर ने, कथाकार ने, क्योंकि फ्रीडम एंड मतलब फ्रीडम को एंजॉय करता था, आज़ादी को एक प्रकार से एंजॉय के जो है एक प्रकार से तौर पर लिया था, उसको एंजॉय करता था कौन, चंदू, ठीक, तो इसलिए उसकी ईर्ष्या की। आगे देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। ये सब कहानी के अंदर की बातें हैं जिससे प्रश्न बनते हैं। आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि चंदूज फादर डेड ऑफ जो है किससे मरे थे चंदू के फादर, तो उनको ट्यूबरक्लोसिस हो गया था, टीबी हो गया था जिसको कहते हैं, ठीक, तो इस प्रकार से है। आपसे प्रश्न और पूछ सकता है कि हुज सन वाज देवी, देवी के जो है सन कौन थे, तो कौन थे भाई, द जो है लैंड लॉर्ड, लॉर्ड्स जो है वो देवी के सन हैं, लैंड्स लॉर्ड्स, ठीक है। Chandu was the narrator's senior by क्या है ऑप्शन आपको दे देगा आपको डॉट डॉट करके कि क्या भरना है उसमें, six month, one year, six year क्या है, तो six month. Chandu was a narrator's senior by six month. Chandu जो था उस जो है नरेटर से कितने जो है साल का जो है सीनियर था, सिक्स मंथ का सीनियर था, ठीक।
आपसे प्रश्न पूछ सकता है what is the name of the doctor in the story, इसके जो है डॉक्टर इन इस स्टोरी के कौन है भाई, तो जो है डॉक्टर कलाम जो है कलान खान जो है डॉक्टर है इन स्टोरी, स्टोरी में जो है डॉक्टर का कार्य निभा रहे हैं। ये आपसे प्रश्न बन सकता है कि in which district is the story set, तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, राजकोट में जो है इसका एक प्रकार से स्टोरी सेट है इसका, ठीक है। आपसे पूछ सकता है कि what is the name of village जो है पैरिसेट, मतलब इसके जो विलेज का क्या नाम था, तो जो है क्या नाम था, पीटी नित्यानंद जो है विलेज का नाम, उनके जो है एक प्रकार से पैतृक नाम जो था वो, ठीक। आपसे पूछ सकता है कि what was Chandu's secret dreams, तो क्या था ड्रीम्स, वो जो है ओपनिंग सैलून, सैलून खोलना चाहता था कौन, चंदू जो था वह सैलून खोलना चाहता था। बार्बर जो है एक प्रकार से बार्बर्स ट्रेड यूनियन इस जो है कहानी का नाम है, ठीक, मुल्क राज आनंद के द्वारा लिखी गई कहानी है, तो इसके अंतर्गत जो है चीज़ें हैं। What did Chandu's win at school, Chandu जो है स्कूल में क्या जीता, तो वो कौन क्या जीता था जो है स्कूल में, स्कॉलरशिप जो है जीता था, तो इसीलिए स्कॉलरशिप था जो कि स्कॉलरशिप एट स्कूल था, इसीलिए जो नरेटर था, वो जो कथाकार है उसकी जो माता, कथाकार मतलब मुल्क राज आनंद, उनकी जो माता जी हैं वो उनसे क्या करती, विरोध करती हैं एक प्रकार से, इस प्रकार से भाव है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आ चुका है आपकी स्क्रीन पर। चलिए, who is the writer, who is the writer of the short story under the banyan tree. Under, under the banyan tree जो शॉर्ट स्टोरी है, लघु कथा है, इसके लेखक कौन है, मतलब राइटर कौन है इसके, तो इसके राइटर कौन है, ऑप्शन ए दिया अनीता देसाई, ऑप्शन बी दिया मुल्क राज आनंद, ऑप्शन सी दिया है आर के नारायण, ऑप्शन डी दिया है मुंशी प्रेमचंद। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, आर के नारायण। ऑप्शन इसका क्या होगा, आर के नारायण जो है राइटर हैं किसके, of the story, of the short story under the banyan tree. Okay, अगला प्रश्न है हाउ ओल्ड वाज नाम्बी, जो नाम्बी हैं वो कितने साल के एक प्रकार से ओल्ड हैं, पुराने हो चुके हैं, मतलब कितने साल के हैं, कहने का मतलब ये है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, क्योंकि कहानी में बताया नहीं गया कि हाँ वो कितने साल के हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन डी दिख रहा होगा, his definite age is not given in the story, इन इस स्टोरी में जो है इनके बारे में नहीं दिया है, ठीक है, कि कितने साल के हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, on which day people of Somal village go to the temple. कहने का मतलब ये कि जो सोमल, जो सोमल गांव है, तो सोमल गांव के लोग जो है किस दिन मंदिर जाते थे या किस दिन मंदिर जाया करते थे। सोमल गांव के लोग, on which day people of Somal village go to the temple, मतलब सोमल गांव के लोग मंदिर किस दिन को जाया करते थे। ऑप्शन ए दिया मंडे, बी दिया फ्राइडे, सी दिया ट्यूसडे और डी दिया सैटरडे। करेक्ट आंसर क्या होगा, सोमल गाँव के जो लोग हैं वह फ्राइडे को मंदिर जाया करते थे, मतलब कि ऑप्शन इसका भी करेक्ट होगा, शुक्रवार को, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न आपके सामने, why has Nambi been called the inhenter in in enchanter in the story, enchanter in the story, बताइए फटाफट से बताएं। व्हाई कौन है, मतलब जो है इंचेंटर माने क्या होता है, द इंचेंटर माने होता है जादूगर। तो इन द स्टोरी मतलब इस स्टोरी का जादूगर कॉल्ड मतलब कहा जाता है किसको, नाम्बी को। व्हाई मतलब क्यों, तो why has Nambi been called the enchanter in the story, मतलब नाम्बी को जो है इंचेंटर क्यों कहा जाता है, मतलब जादूगर क्यों कहा जाता है इस कहानी का। नाम्बी को the under the banyan tree कहानी का जादूगर क्यों कहा जाता है, क्यों कहा जाता है भाई नाम्बी को कहानी में जादूगर क्यों कहा जाता है या कहा गया है, कहानी में क्यों कहा गया है, क्योंकि जो, जो है नाम्बी है बिकॉज, पहला ऑप्शन आपको क्या दिया है, पहला ऑप्शन दिया है because he has the जो है precept of the temple, B दिया है because he no magic, C option दिया है because he was very old, और डी ऑप्शन आपको दिया है because he could spell bound people with his fans मतलब फैंसटेनिंग स्टोरीज। तो करेक्ट आंसर का आपका क्या होगा, ऑप्शन यही होगा, चूँकि वह जो है अपनी आकर्षक कहानियों से लोगों का मंत्रमुग्ध कर देता था नाम्बी, इसीलिए जो है इसको कहानी का आ, क्या कहा जाता है, कहानी का जादूगर कहा जाता है। कहानी में जादूगर कहा गया किसको, नाम्बी के बारे में क्या कहा गया कि चूँकि कहानी में जो एक प्रकार से वो है नाम्बी है वो आ, अपनी आकर्षक कहानियों को सुना करके लोगों का मंत्रमुग्ध कर लेता था, इसीलिए उसको जादूगर कहा गया है। Because he could spell bound people with his fascinating stories. Okay, आगे बढ़ते हैं अगले कहानी की ओर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक वगैरह कर दीजिए, जितने भी लोग देख रहे हैं शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में अगर नए आए हैं तो लाइक वगैरह करके ही जाइएगा, ठीक, मज़ा नहीं आता बिना लाइक करके अगर आप चले जाते हैं तो। अगला प्रश्न है where did the children play, where did the children play, correct answer इसका क्या होगा, वेयर मतलब कहाँ पर लड़के खेल रहे थे। ऑप्शन ए दिया है ट्रे मतलब टायरी ठेरी मतलब कि टेरी, ऑप्शन बी दिया है बरंदा ऑब्लिक पोर्च, सी ऑप्शन दिया है बैल्कनी और डी ऑप्शन दिया पार्क। करेक्ट आंसर क्या होगा, तो बरामदा में खेल रहे थे या फिर पोर्च पर खेल रहे थे, बरामदा और पोर्च पर खेल रहे थे। अगला प्रश्न है who became the it after the conflict, बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, रघु, ऑप्शन सी दिया है रघु, ठीक है। हु बिकम, ठीक है, इट आफ्टर द कॉन्फ्लिक्ट, ठीक, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा भाई, क्या होगा, option number C Raghu. Okay, क्या होगा, रघु।
ऑप्शन सी। अगला प्रश्न क्या है, how was the shed, shed माने छाया, मतलब छप्पर जो था वो कैसा था, कहने का मतलब ये है। ऑप्शन ए दिया स्पूकी, स्पूकी माने होता डरा, डरावना। सी स्माइली, स्माइली मतलब होता है बदबूदार, मतलब जो महकता हो। ऑप्शन सी है डार्क मतलब अंधेरा। तो ऑल the above, तो छप्पर कैसा था, ऑल the above, option इसका डी करेक्ट होगा। मतलब कि वो जो है स्पूकी भी था, स्मेली भी था और डार्क भी था। ओके, अगला प्रश्न देखेंगे, who is the author of the story game set twilight. तो गेम सेट टू लाइट जो, जो है कहानी है, उस कहानी के आथर कौन है, लेखक कौन है। ऑप्शन ए दिया अनीता देसाई, बी दिया नारायण जो है तारा सहगल, और उसके बाद में सी दिया है जो है भारता जी जो है मुखर्जी, भारती मुखर्जी, और डी दिया है आपको ममला, क्या दिया मार्कंडे, ममला मार्कंडे। करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर क्या होगा भाई, अनीता देसाई, बिल्कुल करेक्ट आंसर। अनीता देसाई के आपके पाठ्यक्रम में क्या है, the game set to light, ये कहानी है जो कि अनीता देसाई के द्वारा लिखी गई है। ठीक है, कौन सी कहानी है, तो games at twilight. Okay, ध्यान रखेंगे, गेम सेट टू लाइट। आपसे प्रश्न कभी कभी पूछे कि how does Ravi feels at the end of the story games at twilight, तो उसमें क्या होता है, इनसिग्निफिकेंट जो है फीलिंग होती है उसके अंदर लास्ट में। चलिए आगे बढ़ते हैं और भी कहानी के बारे में हम समझने का प्रयास करते हैं। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं, मतलब इंग्लिश में। अगला प्रश्न आपके सामने है, Bacon's was born in the year, मतलब जो फ्रांसिस बेकन है उनका जो जन्म हुआ था किस ईयर में हुआ था। तो उनका जन्म ऑप्शन ए दिया है पंद्रह सौ इकसठ, बी दिया है पंद्रह सौ साठ, सी दिया पंद्रह सौ बासठ और डी दिया है पंद्रह सौ इकहत्तर। करेक्ट आंसर क्या होगा, पंद्रह सौ इकसठ, फिफ्टीन सिक्सटी वन में बेकन्स का जन्म हुआ था। बेकन्स के पिता, पिता का नाम क्या था, what was the father of Francis Bacon, the father of Francis Bacon जो है सर निकोलस बेकन। ओके, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न क्या है, how many essays were, मतलब how many essays were first published by Bacon, मतलब जो है प्रथम बार में उन्होंने उनके कितने जो है एस्से जो थे वो प्रकाशित हुए थे, मतलब कितने एस्से उनके प्रकाशित हुए थे पहले टाइम में, प्रथम समय में, पहले बार में। तो ऑप्शन ए दिया टेन, बी दिया है एट, सी दिया है सेवन और डी दिया नाइन। तो उनके पहली बार में दस जो है एस्से प्रकाशित हुए थे। कितने एस्से भाई, दस एस्से। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, ऑफ स्टडी जो कि इनकी एक रचना है, किसकी, बहुत फेमस रचना आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, ऑफ स्टडी, जिसमें स्टडी के बारे में खूब विस्तार से बताया गया है। ठीक है, ऑफ स्टडीज़ पढ़िएगा कभी समय मिले तो आपको ऑफ स्टडीज़ के बारे में विस्तार से पढ़ लीजिएगा, गूगल कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको हिंदी में मिल जाएगी, अंग्रेजी में भी पढ़ लीजिएगा, दोनों भाषाओं में। तो ऑफ स्टडीज़ पढ़िएगा। इसका पूछा प्रश्न क्या गया, of studies appeared in which edition of Bacon's essay. क्या कहा गया कि ऑफ स्टडीज बेकन के निबंध के किस संस्करण में दिखाई देता है? तो कौन से संस्करण में जो है ये प्रकाशित होता है, जो है अपीयर्ड होता है ऑफ स्टडीज। ऑप्शन ए दिया फर्स्ट, बी दिया है सेकंड, सी दिया थर्ड और डी दिया फोर्थ। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? सेकंड में। सेकंड जब पब्लिश एक प्रकार से इन्होंने पब्लिकेशन किया, एडिशन किया, तो उसमें जो है जो है दिखाई पड़ा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, व्हाट ऑफ स्टडीज जो है displays, what of studies displays मतलब ऑफ स्टडीज क्या प्रदर्शित करता है, क्या दिखाता है। ऑप्शन ए दिया है वाइड लर्निंग, बी दिया है डीप लर्निंग स्कॉलरशिप और सी दिया है साउंड विजडम और डी दिया है ऑल द एबव। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑल द एबव, ठीक है। वाइड लर्निंग मतलब होता है व्यापक तरीके से अधिगम करना, सीखना, ठीक। डीप स्कॉलरशिप मतलब होता है एक प्रकार से गहरी एक प्रकार छात्रवृत्ति कह सकते हैं, डीप लर्निंग जो है एक स्कॉलरशिप। और जो चौथी चीज़ें हैं, तीसरी चीज़ क्या है यहाँ पर, साउंड विजडम, तो जो है जो ध्वनि ज्ञान है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया, ठीक। तो ये सब क्या होने चाहिए, आप स्टडीज प्रदर्शित करता है। अगर नीचे प्रश्न यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है, who was the father of Francis Bacon, हमने बता दिया पहले कौन थे, सर निकोलस बेकन। ओके, आगे बढ़ते हैं, <coughs> सॉरी, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक वगैरह कर दीजिएगा। ओके, चलिए फटाफट से वीडियो को लाइक करें, जितने भी लोग देख रहे हैं फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। ओके, मज़ा तो आ रहा होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो पा रही होंगी। मुझे लगता है जहाँ तक कि सारी बातें मैं अपने हिसाब से जो है सही बताने का प्रयास कर रहा हूँ, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो और आपकी एग्जाम से ऐसे ही प्रश्न बने। अगला, अगला प्रश्न कैसे बन सकता है आपसे, ये देखिए, व्हाट वाज Lamb's father, Lamb's के फादर का क्या नाम था, मतलब कौन थे, क्या थे लैम्स के फादर, ठीक, Lamb's father, what was Lamb's father. A option दिया है an owner of the of a company, मतलब क्या थे वो, ठीक। ऑप्शन बी दिया है आ क्लर्क टू जो है मिस्टर सैमुअल साल्ट, सी दिया है a a peon in South Sea company और डी दिया है none of these. Correct answer क्या होगा इसका, option number B, a clerk to mister Samuel Salt, ठीक है। ऑप्शन इसका कौन क्या करेक्ट होगा, बी ऑप्शन। अगला है आपका the last essays of Eliba was published in, मतलब इनका जो, जो है एलिबा का जो जो है लास्ट एसे था वो कब पब्लिश हुआ था, किस सन में? ऑप्शन ए दिया 1830 में, 1830 में, बी ऑप्शन दिया 1825 में, सी ऑप्शन दिया है एटीन, एटीन ट्वेंटी में और डी ऑप्शन दिया 1833 में। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? करेक्ट आंसर होगा आपका 1833 में, अठारह सौ तैंतीस में इनका लास्ट जो है इससे क्या हुआ है, पब्लिश हुआ। अगला प्रश्न है when Lamb dead what was his age, मतलब जब वो उसकी मृत्यु हुई किसकी, लैम्ब की, तो वो कितने साल का था आपसे कह रहा है। ऑप्शन ए दिया है 59, बी दिया है 40, सी दिया है 86 और डी दिया है 70। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? तो जब लैम्स मरा तब उसकी आयु कितनी थी, मतलब क्या थी, तो उसकी आयु तब कितनी थी, 59 वर्ष जो है उनसठ साल की। अगला प्रश्न है चार्ल्स लैम्ब जो थे, Charles Lambs Lamb was born in London on, London में जो है चार्ल्स जो है बार सॉरी चार्ल्स लैम्ब का जन्म लंदन में कब हुआ था आपसे कह रहा है। मतलब Charles Lamb was born in London on, London पर इनका जन्म जो हुआ था मतलब लंदन में कब हुआ था। ऑप्शन ए दिया है दस फरवरी उन्नीस सत्रह सौ पचहत्तर, seventeen seventy five, tenth February seventeen seventy five A option, B option जो है twelfth February seventeen seventy three, then आप ऑप्शन ले सकते हैं सी फोर्टीन्थ जनवरी सेवनटीन्थ सेवेंटी सिक्स और, और आप डी ऑप्शन ले सकते हैं second March seventeen seventy two. Correct answer क्या होगा आपका? करेक्ट आंसर होगा option number D tenth February seventeen seventy five, option इसका एक करेक्ट होगा। दस फरवरी सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी को चार्ल्स लैम्ब का जन्म जो है कहाँ पर, लंदन में। अगला प्रश्न देखें, अगला प्रश्न देखिए फटाफट से, अगला प्रश्न देखिएगा, Addison, when was Joseph Addison born, क्या पूछा गया आपसे प्रश्न, एडिसन टुक हिज, चलिए आपसे पहले प्रश्न हमने पूछ लिया when was Joseph Addison born, कब जन्म हुआ था भाई, तो सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में, ठीक। प्रश्न अगला क्या है कि Addison took his masters degree in the year, उसकी जो मास्टर डिग्री थी मतलब एम ए की डिग्री जो थी वो कब जो है एक प्रकार से जो मास्टर डिग्री में M A M S C M com सब आ जाते हैं, तो मास्टर डिग्री उसने किस ईयर में कंप्लीट करी थी। ऑप्शन ए दिया सोलह सौ उन्यासी में, सेवनटीन सेवेंटी नाइन में, बी ऑप्शन दिया सेवनटीन नाइन्टी सेवन में, सी ऑप्शन दिया है जो है सिक्सटीन एटी सेवन में, या फिर डी ऑप्शन दिया सिक्सटीन जो है सेवनटीन में। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? करेक्ट आंसर होगा आपका seventeen seventy two, sixteen seventy, sixteen ninety हाँ तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Sixteen ninety seven. Sixteen seventy two हमने बोल दिया था तो उनका जन्म हुआ था। सिक्सटीन सेवेंटी टू, सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में जोसेफ एडिसन का जन्म हुआ था और इनको जो मास्टर डिग्री मिली थी सोलह सौ सत्तानवे मिली थी। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। Addison dead in the year, मतलब उनकी मृत्यु का जो समय काल है वो कब का है? तो ऑप्शन ए सत्रह सौ नौ, तो इसका करेक्ट आंसर वैसे बता दूं क्या बार बार उसको पढ़ूं, तो सत्रह सौ उन्नीस ईस्वी में उनकी मृत्यु हुई थी। कब हुई थी? सत्रह सौ उन्नीस ईस्वी में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखते हैं, the number of essay contributed by Addison in the जो है टेटलर वाज मोर देन, मतलब टेटलर के संदर्भ में देखा जाए तो इन्होंने उनसे जो है कितना एसे जो है अधिक लिखा था, कहने का मतलब यहाँ पर ये है, मतलब योगदान इन्होंने जो है ना the number of essays contribution, मतलब इनका कितने जो है नंबर योग, मतलब कितना जो है योगदान दिया है, कितनी संख्या में जो है योगदान रहा इनका एडिसन इन द जो है टेटलर वाज मोर देन। ठीक, तो ऑप्शन ए दिया ट्वेंटी, बी दिया ट्वेंटी फाइव, सी दिया है ट्वेंटी थर्टी और डी दिया है फोर्टी। तो करेक्ट आंसर होगा इनका आप ऑप्शन डी फोर्टी जो है इन्हों, इनके जो है ये से निबंध है फोर्टी। ठीक है, चालीस, ऑप्शन इसका डी करेक्ट। अगला प्रश्न है, Addison is given the credit in innovating which type of essay. कहने का मतलब यहाँ पर इनके ये है, ये कहना चाहते हैं, इनका क्या नाम है भाई, इनका नाम है Addison. Addison is given the credit of innovating, मतलब ये अपने जो एसे है इन्होंने जो प्राप्त किया अपने जीवन में उसका क्रेडिट किसको देना चाहते हैं, व्हिच टाइप ऑफ एसे, मतलब किस टाइप की एसे एक प्रकार से इनका क्रेडिट रहा या फिर किस टाइप का एसे लिखते वगैरह थे। तो innovating which type of essay, option A दिया पर्सनल एसे जो है, और बी दिया है लिटरेरी एसे, सी दिया है पीरियोडिक एसे और डी दिया है none of these. Correct answer क्या होगा इनका? <coughs> C option periodic essay, option C. ठीक, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखिए वर्जीनिया वुल्फ को लेकर के है। वर्जीनिया वुल्फ, ओके, चलिए बताइए, Virginia Woolf is born in, option A दिया है लंदन, मतलब इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, ऑप्शन ए दिया है लंदन, बी ऑप्शन दिया है आपको पेरिस, राजधानी है किसकी, फ्रांस की, <coughs> लंदन इंग्लैंड की राजधानी है, सी ऑप्शन दिया न्यूयॉर्क अमेरिका की राजधानी है, और डी दिया इंडिया जो कि इंडिया है ही है। तो बताइए वर्जीनिया वुल्फ बॉर्न इन, इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, London, option A. Option A में लंदन आपको दिखाई पड़ेगा, तो लंदन में ही इनका जन्म हुआ था, किसका, वर्जीनिया वुल्फ का। ठीक, कहाँ पर हुआ था भाई, लंदन में, ऑप्शन इसका ए करेक्ट है। अगला प्रश्न आपके सामने, she is the best known for her, she is the known for her, she is the best, मतलब कि जो इनसे जो है she is best known for her, ये ऑप्शन दिया एस से बी दिया, मतलब इन, इनको किसके लिए जाना जाता है, बेस्ट इनका सबसे क्या है, एसे है या फिर शॉर्ट स्टोरीज है या फिर नोबल्स है, क्या है, या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा नोबल्स। तो she is best known for novels, कौन? Virginia Woolf. ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा नोबल्स के लिए। अगला प्रश्न है होम डज वुल्फ, मतलब वर्जीनिया वुल्फ क्लाइम क्या है, क्लेमटो किल, क्लाइमेटो किल और मेटाफोरिकली इन द एसे। कहने का मतलब ये है कि जो वुल्फ हैं, वुल्फ किसको मारने का दावा करती है निबंध के लाक्षणिक रूप में, निबंध में लाक्षणिक रूप से वर्जीनिया वुल्फ किसको मारने का दावा करती हैं। ऑप्शन ए दिया द फैमिली जो है पर्स, बी दिया है द जो है इस, इस क्या दिया है स्कैरेटिक, स्कैरेटिचिंग ऑफ पेन, और सी दिया है the angel of the house, या फिर डी दिया है द मैन इन सोसाइटी। तो किसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C the angel of the house. ठीक है, ऑप्शन इसका सी करेक्ट। अगला प्रश्न देखते हैं, what did Woolf bought from the money she received from editor, मतलब वुल्फ ने संपादक से प्राप्त धन से क्या खरीदा था। ऑप्शन ए दिया ए कैट, ऑप्शन बी दिया ए डॉग, ऑप्शन सी दिया ए जो है पर्स, और ऑप्शन डी दिया या फिश। तो इन्होंने एक कैट खरीदा था, एक बिल्ली खरीदी थी। ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा, आ कैट। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर लिखा हुआ the angel in the house never had a of her own, मतलब ऑप्शन इसका ए, ए दिया होगा माइंड, बी दिया है विशेष, और सी दिया है रूम, और डी दिया ऑल ऑफ द एबव। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? All of the above. The angel in the house never had a mind, wishes and room of her own. Okay, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए आप सभी लोग। अगला प्रश्न आपके सामने है एपीजे अब्दुल कलाम को लेकर के। When was APJ Abdul Kalam born? APJ Abdul Kalam का जो जन्म हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? एपीजे, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, अ, जो है popularly known as missile man, born in middle class family, seen and, uh, faced problems and hardships of middle class, never daunted and depressed of failures, rose to the height of first citizen of India, uh, the president of India. कई चीज़ें हैं इनके बारे में। Doctor APJ Abdul Kalam is religious to a fault and is a rapacious reader of both Bhagavad Gita and the Quran of the great जो है तमिल, uh, संत, uh, त्रिवालुयूरवर, इसके भी मतलब कई प्रकार के आप देखेंगे तमिल की जो है चीज़ों के बारे में, भगवत गीता के बारे में और कुरान के बारे में, सभी के बारे में जानते थे, ठीक। ये ऐसे थे मतलब हर चीज़ के बारे में जानते थे। इनका जन्म 15 अक्टूबर 1931 ईस्वी में हुआ था, रामेश्वरम में जो है इनका जन्म हुआ था। ये तमिलनाडु के थे, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखेंगे। कई चीज़ें हैं इनके बारे में। तो यहाँ पर प्रश्न क्या पूछा गया है कि when was doctor A P J Abdul Kalam born, तो इनका जन्म जो हुआ था कब हुआ था, यही आपसे पूछा गया है। तो हमने बताया 15 अक्टूबर 1931 ईस्वी को, ऑप्शन ए में ही दिया है, ठीक। आपसे पूछे what is the full name of doctor Abdul Kalam, <coughs> Abdul Kalam का पूरा नाम क्या था, ए पी जे अब्दुल कलाम का पूरा नाम क्या था, ए पी जे अब्दुल कलाम का पूरा नाम क्या था, तो इनका नाम था अबुल पाकिर, अबुल पाकिर जो है जैनुलुब, क्या नाम है इनका पूरा नाम है जैनुलुबुद्दीन, क्या कुछ कुछ लिखा है इसमें उतना समझ में नहीं आ रहा है मेरे। तो अबुल पाकिर जैनलाबुद्दीन, जैनलाबुद्दीन, अबुल पाकिर जैन अलाबुद्दीन अबुल कलाम आज़ाद इनका पूरा नाम था, ठीक, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है which island, which island मतलब कौन सा आइसलैंड है, आइसलैंड या फिर आइसलैंड, कौन सा island, which island is named after doctor A P J Abdul Kalam, मतलब ए पी जे अब्दुल कलाम के नाम पर कौन से जो है नाम का, मतलब कौन से आइसलैंड का, कौन से द्वीप का नाम बदल करके ए पी जे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। ऑप्शन ए दिया व्हीलर आइसलैंड उड़ीसा, बी दिया है लैंड फॉल आइसलैंड आइसलैंड और बी दिया है भवानी आइसलैंड और डी दिया है जो है श्रीहरिकोटा आइसलैंड। करेक्ट आंसर क्या होगा, व्हीलर द्वीप को, मतलब व्हीलर आइसलैंड जो उड़ीसा में है उसका नाम बदल करके doctor A P J Abdul Kalam के नाम से रख दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने, which of the following books, sorry which of the following book is not written by doctor A P J Abdul Kalam, कौन सी पुस्तक ऐसी है जो कि doctor A P J Abdul Kalam ने इनमें से नहीं लिखा है। ऑप्शन ए दिया है failure to success legendary lives, B option दिया है you are born of blows मतलब ब्लोस ब्लोज्म, ऑप्शन सी दिया है लिग्न जो है लिग्निटेड माइंड्स और डी दिया है आ हाउस फॉर मिस्टर विश्वासी। तो करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, option D a house, house for mister Biswasi, यही नहीं लिखा है, विश्वासी यही नहीं लिखा है इन्होंने, बाकी ये तीन तो इन्हीं के हैं, ठीक। आगे देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट आपका अमर्त्य सेन को लेकर के प्रश्न आ गया कि Amartya Sen was awarded Nobel Prize in economic science in which year, मतलब इनको इकोनॉमिक सेक्टर में, इकोनॉमिक सेक्टर में अमर्त्य सेन को कब जो है क्या मिला, अमर्त्य सेन को नोबेल प्राइज किस ईयर में मिला, तो किस ईयर में मिला मेरे प्यारे दोस्तों, इनको मिला है उन्नीस सौ अट्ठानवे में, ऑप्शन इसका ये करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं, two leading Indian thinkers in twentieth century, मतलब कि बीसवीं शताब्दी के दो थिंक, इंडियन थिंकर्स के नाम बताइए।
ठीक, तो मतलब लीडिंग पावर के जो रहे हों। तो आ, आ, पहला ऑप्शन है Tagore and Gandhi, B option है आपका Tagore and Nehru, C option है टैगोर एंड शास्त्री और D option none of these. Correct answer इसका क्या होगा? ये ऑप्शन टैगोर एंड गांधी जो थे वह टू इंडियंस एक प्रकार से लीडिंग है, टू लीडिंग इंडियंस थिंकर्स हैं जो कि बीसवीं शताब्दी के हैं, टैगोर एंड गांधी, ऑप्शन इसका ए करेक्ट है। अगला प्रश्न है who wrote prison, who wrote person prison diary, who wrote person day जो है prison diary in British jail on learning of Rabindranath Tagore's death. मतलब रविन्द्रनाथ टैगोर की मृत्यु की खबर मिलने पर ब्रिटिश जेल में जेल की डायरी किसने लिखी थी? तो जेल की डायरी किसने लिखी थी? Who wrote prison diary, prison diary मतलब जेल की diary in British jail on learning of Rabindranath Tagore's death. तो किसने लिखी थी? ऑप्शन है गांधी, बी है नेहरू, सी है शास्त्री और डी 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 है इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर इसका होगा नेहरू ने लिखी थी। किसने लिखी थी? ऑप्शन बी नेहरू ने लिखी थी। ठीक है, अगला प्रश्न है the second point of disclusion was nationalism which dot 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 defined. Correct answer इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा गांधी जी, यहाँ पर गांधी जी का नाम भरा जाएगा। ठीक, the second point of discussion was nationalism which Gandhi define, मतलब गांधी जी, मतलब गांधी डिफाइंडेड। ओके, आगे देखते हैं अगले प्रश्न। अगला प्रश्न आपके सामने है, <coughs> अगला प्रश्न है मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि which of is not a medium, मतलब मीडियम फॉर ईमेल। कहने का मतलब यहाँ पर है कि ईमेल में इनमें से किससे बचना चाहिए। Which of is not a medium for email, email से इनमें से किससे बचना चाहिए। तो ऑप्शन ए दिया है जो है इंटर, जो है इंटरनेट, इंटरनेट, बी दिया है इंटरनेट मतलब इंट्रानेट, और बी दिया है इंटरनेट, और सी दिया है एक्स्ट्रानेट, और डी दिया है पेपर। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा भाई? करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? जो है सॉरी ये जो है इसका करेक्ट आंसर होगा आपका पेपर। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका पेपर, ऑप्शन इसका डी। मतलब which of these is not medium, मतलब कौन सा माध्यम नहीं है ईमेल का। तो पेपर जो है माध्यम नहीं ईमेल का, इंटरनेट और इंट्रानेट और एक्सटर्नेट ये सब है पूरा। ठीक है, पेपर जो है वो एक प्रकार से इसका माध्यम नहीं है किसका, ईमेल भेजने का। अगला प्रश्न है आपके सामने which of these should be avoided is an email, मतलब कि ईमेल में इनमें से किससे बचना चाहिए ईमेल में। ऑप्शन ए दिया है रॉन्ग ईमेल एड्रेस, बी दिया है सब्जेक्ट लाइन, सी दिया है स्माइलीज और डी दिया है री रीडिंग। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? रॉन्ग ईमेल एड्रेस से बचना चाहिए इसको लिखते समय। अगला प्रश्न क्या है, what does B C C stand for, मतलब बी सी सी से क्या तात्पर्य है, बी सी सी का क्या मतलब है। ऑप्शन ए दिया है बिहाइंड कार्बन कॉपी, बी दिया है बिजनेस कार्बन कॉपी, सी दिया है ब्लाइंड कार्बन कॉपी और डी दिया है blind carbon copy. Correct answer क्या होगा? करेक्ट आंसर क्या होगा?
यहाँ पर सी ऑप्शन दिया ब्लाइंड कॉपी कॉपी और डी ऑप्शन दिया blind carbon copy. Correct answer क्या होगा? Option D blind carbon copy, option D. Okay, अगला प्रश्न है what does C C stand for in the address bar, मतलब एड्रेस बार के लिए या एड्रेस बार में जो है सी सी से क्या तात्पर्य है, ठीक। तो ऑप्शन ए दिया है cast sorry copy cat, B option दिया है काउंटिंग कॉइन्स, सी ऑप्शन दिया है कार्बन कॉपी और डी दिया है जो है क्लूलेस कैम्प जो है कैम्पसन। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? कार्बन कॉपी। सी सी माने क्या होता है? कार्बन कॉपी। फुल फॉर्म क्या होता है? Carbon copy. B C C माने क्या होता है? ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ठीक है। बी से ब्लाइंड, सी से कार्बन और सी से कॉपी, ठीक। यहाँ पर यहाँ पर कार्बन कॉपी, सी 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 मतलब कार्बन कॉपी होता है। अगला प्रश्न क्या है? What does blog stand for, what does blog stand for, ठीक है। ब्लॉग से क्या मतलब होता है, ब्लॉग से क्या तात्पर्य होता है यहाँ पर, ठीक। ऑप्शन ए दिया है वेब बिग, बी ऑप्शन दिया है वेब लॉग, सी ऑप्शन दिया है बिग लॉग और डी ऑप्शन दिया है रेड वेब। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? डी। जो ब्लॉग होता है इस, इसका तात्पर्य क्या होता है ब्लॉग का, तो वेब लॉग, बी से होता है वेब और लॉग से होता है लॉग, वो पीछे वाला सब जोड़ दिया गया तो बी उसको शॉर्ट फॉर्म में ब्लॉग बोलते हैं। ब्लॉग का जो ब्लॉगिंग करते नहीं है इधर उधर, आज यूट्यूब पर देखते हैं ब्लॉगिंग होती है, तो ब्लॉगिंग वही चीज़ है यहाँ पर, तो वेब लॉग उसको कहते हैं, ठीक है, वेब लॉग। ओके, ये बात क्लियर हुई। आपसे पूछे कि आप person who blog is called a, जो व्यक्ति जो है क्या करता है, ब्लॉगिंग करता है, उसको क्या कहते हैं? उसको हम क्या कहते हैं? ब्लॉगर कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? ब्लॉगर कहते हैं। ओके, तो ये तमाम सारी चीज़ें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए, जो हमने आपको अभी भी बताई। आगे बढ़ते हैं और भी प्रश्नों को देखने का प्रयास करते हैं। ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है आपका। अगला प्रश्न क्या है कि where is the salutation placed in formal letter. Salutation मतलब होता है अभिवादन, तो और इनफॉर्मल लेटर माने होता, सॉरी फॉर्मल लेटर माने होता है औपचारिक, औपचारिक पत्र। तो औपचारिक पत्र में अभिवादन कहाँ पर रखा जाता है? तो just above the date, A option B दिया है जस्ट बिलो द डेट, और सी ऑप्शन दिया है अलोंग जो है विद द डेट, और डी ऑप्शन दिया है none of these. Just above the date मतलब होता है कि जो है उसके तारीख के ऊपर, और बी में दिया है आपको जस्ट बिलो द डेट मतलब कि उसके नीचे, तारीख के नीचे, और सी दिया है कि तारीख के साथ एलॉन्ग विथ द डेट, और डी ऑप्शन दिया है नन मतलब इनमें से कोई नहीं। और लिखा कहाँ पर जाता है आपका सालूटेशन जो होता है, अभिवादन जो होता है औपचारिक पत्र में अभिवादन जो होता है वो संबोधन के नीचे दाईं ओर लिखा जाता है। कहाँ पर? संबोधन के नीचे दाईं ओर लिखा जाता है, ठीक। तो यहाँ पर आप लगाएंगे क्या? नन ऑफ दीज. अगला प्रश्न देखते हैं, which of the following is not part of letter. एक मतलब लेटर का कौन सा पार्ट इनमें से नहीं है? ऑप्शन ए दिया है फोटो, बी दिया सालूटेशन, सी दिया है डेट और डी दिया है सिग्नेचर। तो भाई सिग्नेचर भी जरूरी होता है किसके लेटर के लिए, सालूटेशन मतलब अभिवादन का होना जरूरी है, डेट भी उसमें डाली जाती है कि फोटो कोई नहीं डाली जाती, ठीक है। तो ये गलत हो गया, ऑप्शन इसका ये करेक्ट होगा।
अगला प्रश्न है which of the following is correct, इनमें से कौन सा करेक्ट है, ठीक है, करेक्ट देखिए तो ए ऑप्शन दिया है यूज ट्रूली, बी दिया है यूज जो है ट्रूली, और सी दिया है योर्स ट्रूली, और डी दिया है none of these. Correct answer क्या होगा, ये ऑप्शन जो बी में लिखा है यूज ट्रूली, यही लिखा जाता है लेटर में, ठीक है, यूज ट्रूली, ठीक है, मतलब आपका अपना, ये यूज मतलब सॉरी योर, योर्स जो ट्रूली लिखा है, यूज बोल दिया मैंने ना, योर्स, योर्स ट्रूली माने क्या होता है जो है आपका अपना, तो ये करेक्ट आंसर होता है, ये लिखा जाता है T R U L sorry E L Y, ठीक है, T R U E L Y, ठीक, तो ये होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, which of the following are the features of a letter, मतलब एक जो है पत्र के जो फीचर्स होते हैं वो कौन से होते हैं। ऑप्शन ए दिया ब्रीफ एंड क्लियर, और बी ऑप्शन दिया एक्सप्रेस मतलब expresses and ideas and opinion, और सी दिया है स्टिक ऑफ द पॉइंट, और डी दिया है all of above. Correct answer इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा मेरे प्यारे दोस्तों, option D all of of the above, मतलब कि ब्रीफ एंड क्लियर, मतलब कि ब्रीफ माने होता है कि जो है स्पष्ट हो, मतलब ब्रीफ माने क्या होता है, एक प्रकार से स्पष्ट हो, क्लियर माने स्पष्ट होता है, ब्रीफ माने गहरा, मतलब कि ठीक ठाक हो, स्पष्टता हो, सटीकता हो, मतलब इस प्रकार से चीज़ें हो, डीप में हो। और अगला क्या है, एक्सप्रेस्ड, एक्सप्रेस मतलब एक्सप्रेसिव हो जो लिखा गया हो, और जो है आइडिया एंड ओपिनियन हो उसमें जो आप लिखे हो, स्टिक ऑफ द पॉइंट मतलब केंद्रित होना चाहिए भाव उसका, जो भी कुछ बातें कहें वो एक केंद्र में एक बात होनी चाहिए उसके, कोई ना कोई उसी बात पे सारी बातें जो है फोकस होनी चाहिए, ठीक। अगला प्रश्न आपके सामने है, what is the fee for getting information under R T I, मतलब जो आर टी आई मतलब सूचना का जो अधिकार है, आर टी आई एक्ट जो है सूचना का जो अधिकार है, वो जो प्रकार से उससे अगर आपको इन्फॉर्मेशन लेनी किसी भी सेक्टर की तो कितने रुपए पे करने होते हैं। ऑप्शन ए दिया है बीस रुपये का, बी ऑप्शन दिया पचास रुपये, और सी ऑप्शन दिया सौ रुपये, और डी ऑप्शन दिया दस रुपये। तो भाई दस रुपये का खर्चा लगता है अगर आपको मान लेते हैं कि आपके बगल में या फिर कोई चीज़ आपको जो है को करवाना है, आ, जो सूचना का अधिकार लेना है कि हाँ ये चीज़ें क्या हैं, या फिर सरकार से किसी नेता मंत्री के बारे में जानना है कि हाँ जो है सांसदीय कोटा में कितना चीज़ आया। अगर आपने जो है एक पत्र लिखा कि इसको सरकारी दफ्तर के लिए आपने पत्र लिख करके भेज दिया आरटीआई के तहत, तो क्या होगा, दस रुपये आपको खर्चा लगेंगे, तो उसमें मुआयना होगा। आपसे अगर कभी कोई पूछे तो मतलब कोई नेता वगैरह ज़्यादा परेशान करता हो तो उसके मतलब आप पूछो कि जो है कितना सेक्टर में कितना पैसा आता है, मतलब उसका पूरा मुआयना पूरा विवरण दे, तो अब उससे जो है नेता मंत्री से विवरण पूछा जाएगा सरकार के द्वारा। उसमें क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें जो है वैसे कर ली जाती है, लेकिन हाँ लिखिए, कभी मौका मिले आपको तो लिखने का प्रयास करें आरटीआई।
तो आपको सूचना मिलेगी कि हाँ क्या क्या चीज़ें हुई हैं, क्या क्या होनी बाकी है, पिछले कितने सालों में क्या क्या चीज़ें हुई हैं। तो सूचना का अधिकार ये एक प्रकार से अधिकार हर व्यक्ति का होता है। तो ये चीज़ें हो गई। तो ये इतना आपने देखा तो इतनी सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई। तो अब जो है आपका लेक्चर यहीं पर समाप्त होता है। तो आज के वीडियो के अंतर्गत बहुत सारे जो है क्वेश्चंस के बारे में हमने देखा। सी सी बी का मतलब क्या होता है, सी बी का मतलब क्या होता है, सी बी माने क्या होता है भाई, सी बी माने होता है करिकुलम बेटी। क्या? करिकुलम बेटे, करिकुलम बेटे जो है, बीटे मतलब होता है B I T A E, ठीक है, उसको बीटे। तो करिकुलम बीटे को एक प्रकार से शॉर्ट फॉर्म में क्या कहा जाता है, सी बी कहा जाता है, ठीक, ध्यान रखेंगे। तो इतनी चीज़ क्लियर हुई, इतनी चीज़ क्लियर हुई, सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी आपकी। तो ये हमने समझा मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आंसर जो कि english literature के थे। New model paper 2022 के तहत हमने ये बातें बताई हैं। नई शिक्षा नीति के तहत इसी प्रकार से चीज़ें हुई है। b.a 1st semester के लिए लेक्चर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही प्रश्न आपके परीक्षा में आएंगे। तो इस प्रकार से ये चीज़ें हमने आपको बता दी, तो आपको क्लियर मतलब कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। मिलेंगे फिर हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और हिंदी बगैर क्लास जो है रात आठ बजे चलती, तो उसको आप लोग देखें। और भी सारे सब्जेक्ट की आपकी इसी प्रकार से ऑब्जेक्टिव और लिखित दोनों तरीके से model paper दे दूंगा, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो कि परीक्षा में कैसे प्रश्न आने, आने वाले हैं। तो सारे सब्जेक्ट के आपको देने का प्रयास करूंगा। आपकी रिक्वायरमेंट होगी तो और भी model paper अंग्रेजी के भी दे दूंगा, तो आप लोगों की जैसी रिक्वायरमेंट हो आप बताएं कमेंट सेक्शन में। ओके, चलिए good night all of you. सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से बनाए रखें, जो है इसी प्रकार से आप जुड़े रहें और अपना प्यार दुलार बनाए रखें। और वीडियो को लाइक वगैरह अवश्य कर दीजिए। जितने भी लोग अभी वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो प्लीज़ लाइक वगैरह करके ही जाइएगा। धन्यवाद आप सभी का, बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्तों, धन्यवाद। ओके, तो फिर चला जाए, गुड नाइट, राम राम और take care all of you. सभी लोगों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक, चलिए।